इस वीडियो में सेलों के संयोग के विषय में पढ़ेंगे। सेलें अगर श्रेणी क्रम में जोड़ी गई हैं या फिर समांतर क्रम में और या फिर दोनों का मिश्रण उपयोग में लाया गया है तो परिपथ में धारा का मान हम कैसे ज्ञात करेंगे, किस स्थिति में धारा का मान अधिकतम होगा, कब किस स्थिति में कम होगा, तो वो सब यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं श्रेणी क्रम संयोग की। एक सेल है, उसके साथ उसका आंतरिक प्रतिरोध दिखाया गया है। मान लो आंतरिक प्रतिरोध का मान आर है। अब ये देखना भी है हमको, आर बोल रहे हैं, स्मॉल are बोल रहे हैं कि कैपिटल आर बोल रहे हैं, वो देख के पता लगेगा। स्मॉल are यहाँ पर है और इसका विद्युत वाहक बल जो है वो कैपिटल ही है। तो आंतरिक प्रतिरोध के लिए स्मॉल are और बाह्य परिपथ में जो प्रतिरोध होगा उसके लिए कैपिटल आर होगा। तो सुनने के साथ साथ देखना भी है कि ये किस आर की बात हो रही है। इस तरीके से सेलें जो हैं, एन सेलें श्रेणी क्रम में जोड़ दी गई हैं और इस संयोग से एक बाह्य प्रतिरोध आर में धारा प्रवाहित की जा रही है। तो हमें देखना है कि इस परिपथ में धारा का मान कितना होगा। तो परिपथ में धारा के मान के लिए हमने सूत्र पढ़ा था, किसी भी परिपथ में धारा आई बराबर होती है सेल परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल बट्टे परिपथ का कुल प्रतिरोध। तो इन्हीं दो की हमको गणना करनी है। अब यहाँ पर क्या है, सेलें क्योंकि श्रेणी क्रम में हैं तो इनके आंतरिक प्रतिरोध भी श्रेणी क्रम में होंगे। तो एन सेलें हैं तो आंतरिक प्रतिरोध भी एन होंगे और वो श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी क्रम में प्रतिरोध अगर जुड़े हैं तो सूत्र हमने पढ़ा था आर बराबर R one plus R two plus R three, जितने भी पद होंगे वो सब जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पर भी यदि एन सेलों का तुल्य आंतरिक प्रतिरोध आर डैश हो तो आर डैश का मान क्या होगा, आर प्लस आर एन पदों तक आ जाएगा। तो इसका मान जो है वो एन आर होगा। अगर आर प्लस आर दो बार होता तो टू are होता, R plus R plus R तीन बार होता तो थ्री are होता, तो एन बार है तो एन आर हो जाएगा। अब यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध हमने आंतरिक प्रतिरोध निकाला है। अब अगर हम ये कहें कि इन सारे सेलों के स्थान पर एक सेल हो तो उसको कैसे बोला जाएगा, उसका विद्युत वाहक बल कितना होगा, उसका कुल आंतरिक प्रतिरोध कितना होगा। तो कुल आंतरिक प्रतिरोध हमने निकाल लिया, उसका कुल आंतरिक प्रतिरोध होगा एन आर। अब एक इन सारे सेलों के स्थान पर एक सेल और उसका आंतरिक प्रतिरोध, ये कल्पना हम अगर करें तो वो जो आंतरिक प्रतिरोध होगा वो इस बाह्य प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में होगा। तो आर तथा आर डैश श्रेणी क्रम में होंगे तो अब परिपथ का जो सकल प्रतिरोध होगा, कुल प्रतिरोध होगा, वो इन दोनों के श्रेणी क्रम नियम का उपयोग करके प्राप्त होगा। तो आर बराबर R one plus R two का उपयोग करते हुए परिपथ का कुल प्रतिरोध हो जाएगा R plus R dash. R dash का मान अगर रख दें तो ये हो जाएगा आर प्लस एन आर। परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल, एक सेल का विद्युत वाहक बल ई है, दो का टू ई, तीन का थ्री ई, एन सेलें हैं तो एन ई हो जाएगा। तो परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल ये हमको प्राप्त हो गया। तो परिपथ में धारा का मान अब हम निकाल सकते हैं, आई बराबर कुल विद्युत वाहक बल बटा कुल प्रतिरोध। तो दोनों के मान रख दिए एन ई बटा आर प्लस एन आर. तो ये जो है परिपथ में धारा का के लिए सूत्र हमको प्राप्त हो गया। अब ये देखते हैं कि जो सेलें उपयोग में लाई गई हैं इनके आंतरिक प्रतिरोध कितना है, कम है कि ज़्यादा है। कोशिश ये रहती है अच्छा सेल उसको कहा जाएगा जिसका आंतरिक प्रतिरोध कम से कम हो, क्योंकि आंतरिक प्रतिरोध जितना ज़्यादा होगा सेल के भीतर उतनी ज़्यादा ऊर्जा हमारी ऊष्मा के रूप में बेकार चली जाएगी। तो आंतरिक प्रतिरोध कम से कम होना चाहिए। लेकिन अब कॉस्ट के हिसाब से सेलों का जो निर्माण होता है तो अच्छी सेल में अच्छी कॉस्ट, कॉस्ट भी ज़्यादा लगेगी, तो उसका आंतरिक प्रतिरोध कम रखा जाता है। अगर सस्ते में हमको सेल बनानी है तो फिर उसका आंतरिक प्रतिरोध ज़्यादा होता है। तो दोनों ही परिस्थितियों में देखते हैं कि क्या होता है। तो पहले बात करते हैं, अगर बाह्य परिपथ में लगाया गया प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में काफ़ी बड़ा हो, R is much greater than N R, तो क्या कर देंगे, इस सूत्र में एन आर वाले पद को छोड़ा जा सकता है, क्योंकि एन आर पद वाला पद छोटा हो गया बहुत, तो हो जाएगा एन ई बटा आर. तो एन ई बटा आर, इसको हम लिख सकते हैं एन टाइम्स ई बटा आर. अब अगर हम देखते कि एक सेल होती तो उससे कितनी धारा मिलती, कंडीशन वही रहेगी कि स्मॉल are को छोड़ देना है। तो एक सेल के लिए सूत्र होता है ई बटा capital R plus small R, अगर एक ही सेल परिपथ में होती है, क्योंकि स्मॉल are नगण्य हो गया तो ई बटा आर कैपिटल आर हो जाता। तो ये जो मान है एक सेल से प्राप्त धारा का एन गुना है। तो एक सेल से धारा मिलेगी हमको ई बट्टा आर, तो एन सेलों से मिल गई एन टाइम्स ई बट्टा आर. अब देखते हैं कि अगर बाह्य परिपथ में लगाया गया प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में छोटा है, बाह्य परिपथ में प्रतिरोध काफ़ी छोटा है, यानी कि आंतरिक प्रतिरोध काफ़ी ज़्यादा है सेल का, तो ऐसी स्थिति में आई का मान क्या हो जाएगा, यह सूत्र में अगर हम देखें तो आर को छोड़ देंगे अब, आर क्योंकि बहुत छोटा हो गया एन आर की तुलना में, तो एन ई बटा एन आर, एन से एन कैंसिल हो जाएगा, ई बटा आर. अब देखें तो एक सेल से प्राप्त धारा भी इतनी ही होगी, तो चाहे एन सेलें जोड़ी तब भी उतनी धारा मिल रही है, एक सेल थी तब भी उतनी धारा मिल रही है, तो ऐसे संयोग का कोई फायदा नहीं है। तो सेलों का आंतरिक प्रतिरोध अगर ज़्यादा हो तो उनको श्रेणी क्रम में जोड़ने से कोई फायदा नहीं होगा। अब बात करते हैं समांतर क्रम संयोग की। तो समांतर क्रम संयोग में कैसे जोड़ेंगे? एक सेल जैसे लिए हमने बिल्कुल वैसे विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध आर, इस तरीके से एन सेलें जो हैं समांतर क्रम में जोड़ दी जा रही हैं। इनके पॉजिटिव एंड्स एक बिंदु से और नेगेटिव एंड्स दूसरे बिंदु से, और इन दो बिंदुओं से एक बाह्य प्रतिरोध आर को जोड़ दिया गया, यानी कि बाह्य प्रतिरोध आर में इस संयोग से धारा जो है वो प्रवाहित की जा रही है। अब क्योंकि सेलें समांतर क्रम में हैं इसलिए इनके आंतरिक प्रतिरोध भी समांतर क्रम में होंगे। केवल आंतरिक प्रतिरोधों की बात हो रही है, बाह्य प्रतिरोध की बात बाद में होगी। तो सेलों के आंतरिक प्रतिरोधों का जो तुल्य प्रतिरोध होगा आर डैश अगर हम इसको कहें तो समांतर क्रम संयोग वाले सूत्र का उपयोग होगा। एक बट्टा आर बराबर एक बट्टा आर वन प्लस एक बट्टा are two plus एक बट्टा आर थ्री, इस तरीके से जितने भी प्रतिरोध हैं उन सब का मान। तो यहाँ पर हर आंतरिक प्रतिरोध का मान स्मॉल are है, तो एक बट्टा आर एक बट्टा आर एन पदों तक जोड़ते चले जाएंगे। अब अगर दो पद होते तो two times one upon R, तीन पद होते three times one upon R, अभी एन पद हैं तो N times one upon R यानी कि एन बटा आर. तो एक बट्टा आर डैश का मान प्राप्त हुआ एन बटा आर. तो आर डैश का मान भिन्न को पलट देंगे, आर डैश बराबर आर बटा एन। अब यहाँ पर भी वैसे ही होगा, अगर इन सारे सेलों की जगह पे एक सेल लगा दें और उसका आंतरिक प्रतिरोध इतना होगा आर डैश, तो अब वो प्रतिरोध आर डैश जो है वो आर के साथ श्रेणी क्रम में होगा, तो परिपथ का जो कुल प्रतिरोध हो जाएगा वो आर प्लस आर डैश, श्रेणी क्रम वाले नियम का उपयोग कर देंगे। तो आर डैश का मान रख दिया आर प्लस आर बटा एन। परिपथ का जो कुल विद्युत वाहक बल होगा वो ई होगा, क्योंकि ई सेलें समांतर क्रम में जोड़ी गई हैं, तो जिन दो बिंदुओं से इन सभी सेलों के एंड्स हमने जोड़ रखे हैं उन दो बिंदुओं के बीच विद्युत वाहक बल ई ही होगा, क्योंकि हर सेल उन्हीं दो बिंदुओं से जुड़ी है। तो कुल विद्युत वाहक बल पता हो गया, कुल प्रतिरोध पता हो गया, तो हम परिपथ में धारा का मान ज्ञात कर सकते हैं। परिपथ में धारा आई बराबर कुल विद्युत वाहक बल बटा कुल प्रतिरोध, दोनों के मान हमने ऊपर निकाल रखे हैं, ये मान रख देंगे। अब इसको सॉल्व करने में क्योंकि नीचे भिन्न आ रही है, एन से गुणा कर देते हैं ऊपर भी और नीचे भी, तो एन ई हो जाएगा, एन आर हो जाएगा और आर बट्टा एन वाला जो एन था वो कट जाएगा। इसको काटने के लिए ही हमने एन से गुणा किया था, तो एन ई बट्टा एन आर प्लस are ये हमको प्राप्त हो जाएगा। अब फिर यहाँ पर भी कंडीशन देखते हैं, बाह्य प्रतिरोध और आंतरिक प्रतिरोध की तुलना अगर देखते हैं कि कहाँ पर क्या होगा। अगर एन आर वाला पद स्मॉल are पद की तुलना में काफ़ी बड़ा हो, धारा के लिए जो सूत्र हमें प्राप्त हुआ है उसमें देखें अगर, यानी कि बाह्य परिपथ का प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में काफ़ी बड़ा है या सेल का आंतरिक प्रतिरोध कम है, ये हम बात करने जा रहे हैं यहाँ पे। तो आई का मान क्या हो जाएगा, देख लेते हैं सूत्र में। अगर आर कम है, आंतरिक प्रतिरोध कम है, तो आर वाला पद छूट जाएगा, स्मॉल are वाला पद, तो बचेगा एन ई बटा एन आर। ये पद छूट गया क्योंकि छोटा है आंतरिक प्रतिरोध, तो एन ई बटा एन आर, एन से एन कैंसिल हो गया, ई बटा आर. एक सेल से प्राप्त धारा का मान भी इतना ही होगा। अब दूसरी कंडीशन, अगर एन आर का मान स्मॉल are की तुलना में काफ़ी छोटा हो, यानी कि सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज़्यादा हो, तो ऐसी स्थिति में आई का मान क्या हो जाएगा, एन आर वाला पद छूट गया, ये वाला पद छूट गया, तो एन ई बटा आर हो जाएगा। तो एन ई बटा या एन टाइम्स ई बटा आर, तो एक सेल से प्राप्त धारा होगी ई बटा आर, तो ये हो गया एक सेल से प्राप्त धारा का एन गुना। तो इस तरीके से ये कंडीशन स्थिति हमको प्राप्त हो रही है। तो पहले वाले केस में अगर देखें, एन सेलों से उतनी ही धारा मिल रही है जितना कि एक सेल से, तो ऐसे संयोग का कोई फायदा नहीं होगा। इसका अर्थ हो गया कि अगर सेलों का आंतरिक प्रतिरोध ज़्यादा हो तो फिर उन्हें समांतर क्रम में जोड़ने से फायदा है। अब इनका मिश्रित क्रम क्या होगा, अगर दोनों को मिला के कहीं कुछ श्रेणी क्रम में है और कुछ समांतर क्रम में है, तो सिंपल सा केस लेते हैं इस तरीके से। एक लाइन में एन सेलें हैं और इस तरीके से एम पंक्तियाँ हैं। इसको समझना है, एक पंक्ति में एन सेलें हैं और इस तरीके से एम पंक्तियाँ हैं। तो इस संयोग से एक बाह्य प्रतिरोध आर में धारा प्रवाहित की जा रही है। तो अब यहाँ पर भी अगर हमें धारा का मान निकालना है, वही करना होगा, परिपथ का कुल प्रतिरोध ज्ञात करना होगा और परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल पता करना होगा और उसका उपयोग करके हम परिपथ में धारा के मान की गणना कर सकते हैं। तो सीक्वेंस से क्या होगा, पहले हम एक लाइन का प्रतिरोध ज्ञात कर लेते हैं। तो स्टेप्स इस तरीके से होंगे। एक पंक्ति का तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, एन आर, जैसे हमने निकाला था पहले में, तो एक पंक्ति का हो गया R plus R plus R N बार, तो एन आर। इस तरीके से अब एम पंक्तियाँ जो कि समांतर क्रम में हैं, तो एम पंक्तियों का तुल्य आंतरिक प्रतिरोध निकालने के लिए समांतर क्रम संयोग का उपयोग करेंगे। तो तुल्य प्रतिरोध अगर आर डैश हो तो एक बट्टा आर डैश बराबर एक बट्टा एन आर प्लस एक बट्टा एन आर प्लस एक बट्टा एन आर, इस तरीके से एम टर्म्स तक ये जुड़ता चला जाएगा। तो दो पद होते तो two times one upon R, तीन पद होते three times one upon N R. अब क्योंकि ये एन एम टर्म्स हैं तो M times one upon R यानी कि एम अपॉन एन आर हो जाएगा। तो इस तरीके से तुल्य प्रतिरोध का मान अगर हमको निकालना हो तो भिन्न को पलट देंगे। R dash, R double dash थोड़ा मिसप्रिंट हो रहा है, उसको सही करना है, आर डैश ये। तो आर डैश का मान कैसे होगा, भिन्न को पलट देंगे, एन आर बटा एम। तो इस संयोग का तुल्य प्रतिरोध हमको प्राप्त हो गया। अब ऐसे ही तुल्य विद्युत वाहक बल अगर निकालना हो, कुल विद्युत वाहक बल, तो क्या हो जाएगा, एक पंक्ति का विद्युत वाहक बल होगा एन ई, क्योंकि एन सेलें जुड़ी हैं एक पंक्ति में, तो एक पंक्ति का विद्युत वाहक बल एन ई और हर पंक्ति के लिए वही होगा, और वो पंक्तियाँ फिर समांतर क्रम में हैं, तो जिन दो बिंदुओं से सारी सेलें जुड़ी हुई हैं उन दो बिंदुओं के बीच जो विद्युत वाहक बल होगा वो क्या होगा, एन ई होगा। तो इस तरीके से कुल विद्युत वाहक बल जो है वो एन ई होगा। परिपथ का कुल प्रतिरोध पहले निकाल लेंगे। आर और आर डैश श्रेणी क्रम में होंगे, जैसा अन्य दो केसों में हमने किया था बिल्कुल वैसे ही। तो यहाँ पर आर डैश का मान रख दिया तो कुल प्रतिरोध हो गया आर प्लस एन आर बटा एम। अब ध्यान देना है कि बाह्य परिपथ, ये आंतरिक प्रतिरोधों का जो तुल्य प्रतिरोध है आर डैश, उसका मान है एन आर बटा एम। इसका आगे हम उपयोग करेंगे तो इसको दिमाग में सेव कर लेते हैं, तुल्य आंतरिक प्रतिरोध कितना था। तो परिपथ का कुल विद्युत वाहक बल हो गया एन ई। तो परिपथ में धारा का मान क्या हो जाएगा, कुल विद्युत वाहक बल बटा कुल प्रतिरोध, दोनों के मान रख दिए। कुल विद्युत वाहक बल एन ई, कुल प्रतिरोध आर प्लस एन आर बटा M. Small R capital R को भी डिफरेंस करते चलना है। तो इसको अगर देखें, अब इसको हल करने के लिए, क्योंकि नीचे फिर भिन्न में फिर भिन्न आ रही तो एम से गुणा कर दिया ऊपर भी और नीचे भी, तो नीचे जो बट्टे में एम आ रहा है वो कट जाएगा। तो एम एन ई बटा एम आर और एन आर के साथ एम का गुणा करने पर एम से एम कट जाएगा तो एन आर बच जाएगा। तो एम एन ई बटा M R plus N R.
तो ये मान प्राप्त हो गया परिपथ में धारा के लिए। अब देखते हैं इसके, इसका मान कब अधिकतम होगा, कब न्यूनतम होगा। तो इस सूत्र में जैसा हम देख रहे हैं, आई का मान अगर अधिकतम हमको प्राप्त करना है, सेलों को ऐसे जोड़ना है कि परिपथ में अधिकतम धारा प्राप्त हो, तो क्या होना चाहिए? इस सूत्र के हिसाब से हम कह सकते हैं कि इसका जो हर आ हमको प्राप्त हो रहा है, आई के मान का जो हर है यानी कि M capital R plus N small R, इसका मान न्यूनतम होना चाहिए, क्योंकि हर न्यूनतम होगा तो भिन्न का मान अधिकतम होगा। तो आई का मान अधिकतम होने के लिए M R plus N R का मान न्यूनतम होना चाहिए। अब हम पहले ये देखते हैं कि इसको हम अन्य कैसे लिख सकते हैं। तो देखें M R plus N R को हम लिख सकते हैं अंडर रूट एम आर का square plus under root N R का स्क्वायर लिख सकते हैं। अगर स्क्वायर कर दें तो अंडर रूट और स्क्वायर कर जाएंगे तो सीधे सीधे इसका मान हो गया M R plus N R, जितना था उतना ही हो गया, ये है। अब अगले स्टेप्स में क्या कर रखा है, minus two times under root M R और फिर अंडर रूट एन आर, वही दो पद जो यहाँ पर लिए गए हैं, under root M R under root N R, इनको लिया गया है। माइनस टू, ये जैसे इसको ए कहें इसको बी कहें तो A square plus B square minus two A B, इस तरीके से आ जाएगा। अब क्योंकि इतना हमने माइनस किया है तो इतना ही प्लस भी कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये कितना बच गया, इतना ही रहा, अभी M R plus N R ही रहा। इसका मान है एम आर, इसका मान है एन आर, यहाँ इतना घटाया है और इतना ही जोड़ दिया है तो वही बचा। तो इसको अब हम क्या ले सकते हैं, इन इन तीन पदों को अगर देखें, A square plus B square minus two A B, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी कि under root M R minus under root N R का स्क्वायर, और ये वाला पद जो है अलग बच जाएगा, plus two times under root M R under root N R. तो M R plus N R को हम ऐसे लिख लिया हमने ताकि हम चीज़ों को समझ सकें। अब आई का मान अधिकतम तब होगा जब M R plus N R का मान न्यूनतम होगा, जैसे पहले भी हमने समझ लिया था। अब इसका मतलब हो गया M R plus N R को जैसे हमने ऊपर लिखा है तो उसका मान कितना लिखा था हमने, तो वो न्यूनतम होगा, उसकी जगह पर उसका मान लिख दिया। अब इसका मान न्यूनतम होने के लिए जो इसमें पहला वाला पद है ये पूर्ण वर्ग के रूप में है और इसका वर्ग आ रहा है, तो जो भी इसका मान होगा उसका वर्ग होना है, तो ये जो है डोमिनेटिंग फैक्टर है। तो इस तरीके से under root M R minus N R का होल स्क्वायर, इसका मान जब न्यूनतम होगा तो तब M R plus N R का मान भी न्यूनतम होगा। अब क्योंकि ये एक पूर्ण वर्ग है तो पूर्ण वर्ग का न्यूनतम मान शून्य हो सकता है, क्योंकि ऋणात्मक संख्या नहीं हो सकती क्योंकि पूर्ण वर्ग है। तो इस तरीके से इसका मान जो है न्यूनतम मान शून्य संभव है। तो इसको शून्य रख के इसको हल कर लिया हमने। Under root M R minus under root N R का स्क्वायर बराबर शून्य। अब अंडर रूट ले लें दोनों और स्क्वायर था, अंडर रूट कर दिया तो इतना हो गया। अब इसका पक्षांतरण कर दिया, ये प्राप्त हो गया। दोनों ओर वर्ग कर दिया तो M R plus N R प्राप्त हो गया। इससे हमको मिल जाएगा कैपिटल आर बराबर एन आर बटा एम। तो अगर अब हम ध्यान दें कि पीछे हमने आर डैश का जो मान प्राप्त हुआ था वो भी ठीक इतना ही था, एन आर बटा एम। तो इस तरीके से परिपथ में धारा का मान तब न्यूनतम होता है जब बाह्य प्रतिरोध का मान सभी सेलों के तुल्य आंतरिक प्रतिरोध के बराबर होता है। तो ये एक स्थिति हमको प्राप्त हो गई कि परिपथ में धारा का मान कब अधिकतम होगा, जब बाह्य प्रतिरोध का मान सेलों के कुल आंतरिक प्रतिरोध के बराबर होता है। तो इस वीडियो में इतना ही।